किसान साथियों नमस्कार, एक बार फिर उपस्थित हूं आपके समक्ष एक खास जानकारी के साथ। और दोस्त अभी मैं छत्तीसगढ़ से वीडियो बना रहा हूं और दो वर्ष पहले यहां पर बकरी पालन की शुरुआत हुई थी। एक बकरी से यहां पर बकरी पालन की शुरुआत हुई थी और आज सत्तर की संख्या है। तो क्या तरीका है इनका फार्मिंग करने का, दो साल के दौरान क्या लाभ हुआ, क्या हानि हुआ, स्टॉल फीड पर रखते हैं या सेमी स्टॉल फीड पर रखते हैं, कंप्लीट जानकारी दोस्त आज की वीडियो में मिलने वाली है, तो बने रहिएगा हमारे साथ। तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं। सर स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
नमस्कार सर,
अपना संक्षिप्त परिचय हमारे भाइयों को दीजिए।
मेरा नाम दीपक साहू है, मेरा ग्राम क्रूद है, पोस्ट रांका है, थाना बेमेतरा है, जिला भी बेमेतरा है।
तो ये बकरी पालन की जो शुरुआत हुई थी सर, ये कब हुई थी? इससे पहले आप क्या करते थे?
मैं इससे पहले सिविल ठेकेदार था, ठीक है।
अच्छा अच्छा।
उसके बाद पापा जो है मेरे एक बकरी लेकर के आए, वो लेकर के आए 2019 के दिसंबर में। उसी बकरी से फिर हम लोगों का शुरुआत हुआ। जैसे जैसे उसका बच्चे दिए वो उसको बेच करके फिर दो दो चार करते करते इसकी खरीदी बिक्री करते हुए आज इतना दूर पहुँचे हैं। मेरे पास अभी बकरी जो है केवल बकरी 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 और बकरा बोले तो सत्तर है, और जैसे एक से डेढ़ महीने के बच्चा बोले तो वो पंद्रह है, और वैसे अभी की एक हफ्ते पहले की बच्चा बोले तो वो भी दस से पंद्रह वो भी है।
तो कौन सी नस्ल है सर?
ये पेवर देसी है, एक आग दो, एक हमारे पास बीटल है, जमुना परी है, ऐसे करके हमारे पास पूरा सत्तर बकरी है।
यानी कि छत्तीसगढ़ की जो नेटिव ब्रीड है अंजोरी, उसकी फार्मिंग हो रही है और साथ ही बीटल की भी फार्मिंग, एक दो एक दो की संख्या में बीटल की फार्मिंग हो रही है, कुछ जमुनापारी की भी है।
जी जी सर,
और कोटा का ये एक ब्रीडर भी आपके यहाँ देख रहा हूँ।
ब्रीडर एक ही है हमारे पास।
अच्छा, तो इसको इसके लिए कौन सा ब्रीडर इस्तेमाल करते हैं?
अभी तो हम लोग पूरा पेवर देसी और बीटल भी लाए थे बीच में, ठीक है, वही सब अभी लेकर के आए हैं कि ये कोटा है।
अच्छा, अभी कोटा से कोटा का इस्तेमाल कर रहे हैं।
अभी पहले कोटा हुआ रहा है।
तो ये यहाँ पर जो भोजन की व्यवस्था है वो कैसी है, क्या खिलाते हैं इन लोगों को, चराई पर रखते हैं या फिर स्टॉल फीड पर रखते हैं?
ये,
कंप्लीट जानकारी हमारे भाइयों को दीजिए।
ये हम लोगों को सर दोनों दोनों तरह से होते हैं। एक टाइप हम लोग तो स्टॉल फिट पर है तो चारे दे करके, ये पेवर आप देख सकते हैं कि हमारे पास पैरा की कुट्टी है,
अच्छा, ये पैराकुट्टी सिर्फ खिलाते हैं।
ये पैरा की कुट्टी है, इसमें हम लोग सरसों की खली और जो है मलाई, यही सब इस्तेमाल करते हैं।
तो सरसों की खल्ली गर्मी के मौसम में भी देते हैं आप?
नहीं, ये हम लोग ठंडी के मौसम में देते हैं।
ठंडी के मौसम में, अभी तो गर्मी का मौसम आ चुका है छत्तीसगढ़ में, तो आप क्या देंगे?
अब इसमें सर चोकर वगैरह जो भी मिक्सिंग करना होता है, मलाई जो है उसी को मिला करके देंगे।
तो सिर्फ पैराकुट्टी और आप खल देते हैं और उसके बाद फिर मलाई, मलाई क्या होता है?
हाँ हाँ, मलाई ये जो है पशु आहार, हाँ पशु आहार है वो।
अच्छा अच्छा, पशु आहार देते हैं। तो प्रति बकरी कितनी कितना मात्रा उनको देते हैं?
ये अभी मिक्स कर देते हैं तो हम लोग सरसों की खली को एक से डेढ़ किलो भिगा देते हैं। भिगाने के बाद वो जो है अच्छे से भीग जाते हैं, उसी फूल जाते हैं तो ज़्यादा हो जाते हैं, उसी को मिक्स करके हम लोग दे देते हैं।
फूल जाता है, ज़्यादा हो जाता है।
ऊपर से हम लोग चोकर हो गया और जो मलाई बोल रहे हैं पशु आहार, उसको छिड़काव कर दिए, उसी को फिर ये आप देख रहे हैं वो चाव से खा लेते हैं।
तो अगर कहा जाए तो एक बकरी यानी कि पूरे दिन में जो सत्तर बकरी का पालन आप हो रहा है आपके यहाँ, तो कितना खर्चा गिर जाता है
अब हम लोगों के खर्चे करें तो डेढ़ से दो सौ रुपया मात्र एक दिन का,
एक दिन का? सत्तर बकरी पल जाती है आपके यहाँ डेढ़ सौ से दो सौ रुपया में, कैसे संभव है सर?
डेढ़ सौ से दो सौ रुपये में।
थोड़ा सा डिटेल्स में बताइए हमारे भाइयों को।
अब सरसों की खली हो गया, ठीक है, चोकर हो गया और पशु आहार हो गया, उसी में हम लोग मेथी वगैरह इस्तेमाल करते हैं। वो सब थोड़ा थोड़ा ही इस्तेमाल करते हैं, ज़्यादा देते नहीं हैं, क्योंकि ये सिर्फ हम लोग करते हैं एक टाइम का है हमारा। एक टाइम जो है हम लोग चराने के लिए, बाहर टहलाने के लिए बकरी को ले जाते हैं।
तो एक समय घर पर खिलाते हैं और एक समय इनको बाहर, शाम के समय बाहर लेकर जाते हैं चराई पर, यानी कि सेमी स्टॉल फीड पर बकरी पालन आप करते हैं।
हाँ, शाम के समय जो बाहर कर जी सर।
तो दो साल से सर आप कर रहे हैं, तो क्या लाभ हो रहा है, क्या हानि हुआ है?
अब लाभ के ज़रिए से बताएं तो लाभ यही कि हमारा जो हमारे पास अभी कुछ भी नहीं था, इसको रखने का साधन नहीं था, तो हम लोग इसका जो है रहने का पूरा व्यवस्था बनाए, फिर पूरे बकरी के कमाई से हुआ।
तो बकरी की कमाई से बनाए हैं, तो सालाना कितनी कमाई हो जाती है आपकी? क्योंकि इसलिए मैं पूछ रहा हूँ कि कोई भी बकरी पालन करते हैं तो शुरुआत में उनको इनकम नहीं होती है, कम से कम दो वर्ष उनको गुजारना होता है और संयम रखना होता है, तब जा कर के बकरी पालन से मुनाफा उनको होता है, इनकम होता है। आपने दो साल गुजार लिया है, तो कितनी इनकम आपको अब होती है बकरी पालन में, वो हमारे किसान भाइयों को बताइए।
ये तो हमारा इनकम की बात करें तो इनकम हम लोग तो अभी हम लोग इनकम को भी सोचे, इनकम जितना भी हुआ है हम लोग फार्म पे इन्वेस्ट कर दिए हैं। जो फार्म
दो साल के दौरान जो भी आपकी कमाई हुई है इंफ्रास्ट्रक्चर पर आपने खर्च किया है।
हाँ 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 जी सर, हम लोग इस पूरे जितना कमाई हुआ है और जो हम लोग बकरा बकरी जो बेचते हैं उसी का फिर नए बकरी लेकर के आते हैं। जो पैरा कुट्टी नहीं खाते हैं उसको पैरा कुट्टी खाने के लिए सिखाते हैं, उसके बाद ही हम लोग दूसरे को देते हैं।
चलिए इस पर भी आएंगे कि चराई की बकरी को कैसे सेट करेंगे, उस पर भी हम आएंगे, लेकिन उससे पहले बताएं कि दो साल तो आपका आपका हो गया, जो अनुभव रहा कमाई का वो आपको मालूम है।
हाँ हाँ जी
अब सत्तर बकरी आपके पास है, तो अगले साल कितनी कमाई की उम्मीद कर सकते हैं या कितनी कमाई की उम्मीद करते हैं आप?
सर। ये अगर मेरे बकरी सही साठ है और ऐसे ही रहे तो चार से पाँच लाख की सालाना कहीं नहीं जाएगा।
यानी कि अगले साल चार से पाँच लाख की कमाई होगी खर्च काट करके।
हो गया खर्च काट करके।
चलिए अच्छी बात है। तो सर ये बकरी आपकी सुरक्षित रहे इसके लिए क्या करते हैं आप?
ये देखिए, हम लोग अभी जाड़े का मौसम था, इन लोगों को जैसे ही किसी को सर्दी या नहीं भी है तो सरसों का तेल हो गया, उसमें अजवाइन और लहसुन ये सब अच्छे से खौला करके गरम कर करके, जैसे एक हाँ एक किलो सरसों का तेल है तो वो पौन किलो ही रह जाता है, उतना ही खौला देते हैं उसको।
उनको पिलाते हैं।
उसके बाद इन लोगों को पिलाते हैं,
अच्छा, इससे ठंडे का ठंडी का असर नहीं होता है।
असर नहीं होता है।
जो इसका जो वैक्सीन है, वैक्सीन ये साथ ही साथ डिवॉर्मिंग वगैरह है, पूरे ए टू जेड करते रहते हैं। जिससे जैसे इसका तरीका है करने का, उस हिसाब से हर चीज़ होते रहता है।
तो एक और सवाल है सर कि बहुत सारे किसान भाई का कहना होता है कि भाई बकरी पालन हम कर लेते हैं, प्रोडक्शन हो जाए, क्योंकि आपके यहाँ देसी बकरी तो बच्चे देने में तो काफ़ी बढ़िया है यहाँ, तो बेच बेचेंगे कहाँ, या तो आप आपके यहाँ जो उत्पादन होता है मेमने का उसको कैसे बेचते हैं, मार्केट में ले जाकर बेचते हैं या तो फिर यहीं पर लोग आ जाते हैं?
देखिए सर, आज तक हम लोग तो इसको बाहर लेके नहीं गए हैं, ठीक है।
अच्छा,
जो हमारे पास वो मोबाइल के ज़रिए, जैसे आप वीडियो के ज़रिए हो गया, कॉल आते हैं, उस हिसाब से हम लोगों को ऐसे ही सेल हो जाता है। अभी हम लोग फार्म के लिए ही दुर्ग से 25 किलोमीटर आगे उतई, वहाँ पे भैया को दिए हैं, उससे भी बात करते हैं। अभी भी जैसे वो कॉल करते हैं, हम लोग कॉल उठाते हैं। जो भी समस्या उसको लगती है हम लोग बताते हैं कि ये दवाई चाहिए पिला दीजिए उसको, यानी कि उनके कंटेक्ट में हमेशा बने रहते हैं। जिसको हम लोग बकरी देते हैं उसके कंटेक्ट में हमेशा बकरी के बारे में वो पूछते रहते हैं, हम लोग बने रहते हैं और बताते रहते हैं।
तो यानी कि देसी बकरी की फार्मिंग आप कर रहे हैं, क्रॉसब्रीड की फार्मिंग कर रहे हैं, तो यहाँ से जो उत्पादन होता है मेमने का बेचने में कोई दिक्कत नहीं होता, आराम से बिक जाता है।
हाँ, कोई दिक्कत नहीं होता।
तो क्या रेट में जाता है यहाँ से?
ये, ये जो बकरे जो है चार सौ रुपये किलो में देसी का है हम लोगों का, और जैसे बड़ा हो गया कोटा वगैरह हो गया साढ़े चार सौ पाँच सौ जैसे हो गया, और बकरी जो हो गया हम लोग साढ़े तीन सौ से तीन सौ सत्तर रुपये किलो तक देते हैं।
अच्छा अच्छा। दोस्तों यहाँ पर जो छत्तीसगढ़ की जो नेटिव ब्रीड है अंजोरी है, और जो हम लोगों की जो जो मैं बिहार का हूँ तो बिहार में जो ब्लैक बंगाल पाई जाती है उसी से थोड़ी सी ऊंची नस्ल है ये, थोड़ी सी बड़ी है कद काठी की। तो अंजोरी नस्ल की क्या खासियत होती है सर, वो हमारे दर्शक जानना चाहेंगे।
सर इसको क्या है, हम लोगों को पालने में कोई दिक्कत नहीं होता। जैसे हम लोग बड़े बकरी रखे हैं, कहीं उसका हम लोगों को इधर तबीयत ख़राब होता है तो उसको संभालने में बहुत देर लगते हैं। जैसे इसको हो गया, इसको संभालने में कोई तकलीफ नहीं होता है,
क्योंकि इस तरह के मौसम में ढली हुई है, आराम से ज़्यादा बीमार नहीं होती है और जल्दी बीमारी नहीं होती है।
ज़्यादा बीमारी ये नहीं होती। हाँ हाँ,
तो ये बच्चे देने में कैसी है और दूध की कैपेसिटी इसकी कैसी है?
ये हम लोग तो दूध निकालते नहीं हैं, जो भी है इसके बच्चे को पिला देते हैं। अगर किसी के में हल्का फुल्का दूध की कमी हो जाए तो जिस बकरी में दूध ज़्यादा होता है उसका दूसरे बकरी का दूध उस बकरी को पिला देते हैं।
तो साल में कितने बार ये बच्चे देती हैं?
साल में दो बार।
एक बार में कितने बच्चे देती हैं?
ये जैसे छोटा हो गया पाठा जो है वो एक बच्चे देती हैं, जैसे दूसरा दूसरी बार देना हो गया बकरी को तो दो बकरे देती हैं।
अच्छा अच्छा, तो पहली बार में एक बच्चे अमूनन देती है, उसके बाद फिर दो दो मेमने देती है।
हाँ हाँ, दो बकरी देने पड़े, दो मेमने शुरू हो जाते हैं उनका।
तो दूध लगभग कितना होता है?
दूध ये लोग तो आधा से एक लीटर आराम से हो जाते हैं।
आधा से एक लीटर,
आप देख सकते हैं जैसे भी हम लोग बकरी जा रहे हैं उसको भी देख ले लीजिए।
यानी कि अपने मेमने का पेट भरने में वो लोग सक्षम होती है। यानी कि
मेम मेमने का पेट भरने में तो पूरे पूरे सक्षम रहती है। एक आँख ही ऐसी छोटी बकरी जो पहले पहले देती है उसमें दिक्कत होता है तो उसको क्या है, बड़े बकरी के दूध जो है उसको पिला देते हैं।
तो एक बार जब बच्चा वो दे देती है तो बाद कितने दिन के बाद वो हीट में आ जाती है?
वो एक से डेढ़ एक महीने तक, पच्चीस से पच्चीस दिन से एक महीने के बीच में वो हिट में आ जाती हैं फिर से।
वो हीट में आ जाती है।
हाँ।
चूँकि लंबा अनुभव है तो जो भाई हमारे बकरी पालन के व्यवसाय को करेंगे तो अगर वो दस बकरी से बकरी पालन की शुरुआत करें तो क्या उनका इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए?
अब देखिए, हम लोग तो एक से शुरू किए हैं तो इतना हो गया। अब वो उसके ऊपर रहता है जो सामने जो पालना चाहते हैं वो कौन से हिसाब से अपना बकरी रखना चाहते हैं उस हिसाब।
अगर अगर स्टॉल फीड पर रखना चाहे तो कैसे स्टॉल फीड पर ये रख लेंगे, कैसे ये सेट होगी? चूँकि ये तो यहाँ पर चराई पर लोग लेकर जाते हैं जो अँजोरी नस्ल की बकरी को, तो अगर स्टॉल फीड पर वो रखना चाहे तो क्या वो सेट हो जाती है?
हाँ हाँ।
और आपने बताया कि सेट करवाते हैं तो कैसे सेट करवाते हैं?
देखिए, हम लोग को बाहर से जैसे बकरी ला लिए खरीद करके, जिसको जिस भाई को अपने फार्म में यूज करना हो, बकरी ले जाना होता है तो अपने यहाँ पैरा कुट्टी खिला करके उसको सक्सेस किया जाता है। उस बकरी को जैसे स्टॉल फिट पर रह सके उस हिसाब से बकरी को बना दिया जाते हैं, ढल दिए ढल ढालते हैं उसको। उसके बाद ही हम किसी को प्रोवाइड करते हैं बकरी जो है।
हाँ, तो छत्तीसगढ़ का मौसम कुछ और है, जैसे कि यहाँ पर गर्मी है और जब हम घर से आए हैं तो वहाँ पर ठंडी थी, तो यहाँ से बकरी अगर बिहार में जाएगी तो जलवायु परिवर्तन होगा, तो वैसी स्थिति में वहाँ पर कैसे सर्वाइव कर पाएगी?
हाँ। हाँ। देख, वैसे स्थिति में आप ले जा सकते हैं, ले जाने में कोई दिक्कत नहीं। उसको जी एक हफ्ते कम से कम में सूखा ही खाना देना पड़ेगा।
अच्छा अच्छा, पानी पानी नहीं देना है।
ठीक, जैसे पानी भी अगर दे रहे हैं तो हल्का उसको गुनगुना कर लीजिए, गुनगुना करके उसमें हल्दी मिक्स कर लीजिए, नमक मिक्स कर लीजिए, उसके बाद उसको दीजिए। क्योंकि इधर का मौसम उधर का मौसम में बदलाव आ जाता है, तो कम से कम एक हफ्ते उसको गुनगुना पानी पिलाइए।
अभी हमने देखा कि आप पानी में कुछ मिला रहे थे, उस पर भी मैं चर्चा करूंगा कि क्यों पानी में मिलाए थे, लेकिन उससे पहले मैं जानना चाहूँगा और हमारे किसान बंधु भी जानना चाहेंगे कि बकरी है तो भाई ये हरा चारा के लिए ही बनी हुई है, हरा चारा इसको बहुत ही प्रिय होता है, और तो आप इनके भोजन में हरा चारा शामिल करते हैं या नहीं करते हैं?
देख, हम लोग तो हरा चारा भी कभी शामिल किए नहीं हैं।
जो भी जो भी है तो चराई पर ही जो हरा चारा खा ले तो खा ले।
जैसे जो पर हाँ, जो चराई पर ही हम लोगों का हरा चारा मिलता है उन लोगों का उस वही हरा चारा यूज होता है। अभी तक तो हम लोग इसको हरा चारा घर में देने की कोशिश ही नहीं किए हैं।
तो जो आप पानी में मिला रहे थे और जो बकरी को पीने के लिए जो पानी है, पानी स्पेशल बना रहे थे, वो क्या था? वो
उसमें सर नमक ही है, नमक और हल्दी।
कौन सा नमक?
ये जो हम लोग अभी पानी में देखे हैं, पानी में साधारण ही नमक और हल्दी एक चम्मच से डेढ़ चम्मच हल्दी मिला करके इसी को पानी में मिला करके दिए हैं।
तो इससे क्या लाभ है?
देखिए, इससे लाभ यही है कि हल्का फुल्का अगर सर्दी वर्दी लगा हो तो हल्दी से वो कट जाते हैं।
हल्दी से कर जाता
हाँ, और जो पानी जो है नम नमकीन होता है तो बकरी आरा, आराम से पानी पी लेते हैं।
सर, ये आपने बताया था कि एक साल में ये दो बार बच्चे देती है। मान के चलिए हम सोलह महीने में दो बार अगर बच्चे दे दे, आराम से देते ही देती हैं, दो सोलह महीने लग जाता है किसी हालत में।
हाँ हाँ, देते ही हैं।
एक साल कहता है लोग, लेकिन सोलह महीने लग ही जाता है। तो एक बकरी पर एक साल में सोलह महीने में कितना खर्च गिरता है और कितनी इनकम हो सकती है?
अब देखिए, एक बकरी अगर हम लोग बकरी से शुरुआत करें तो मान के चलिए एक दिन का इसको अगर खर्चा बोले तो मुश्किल से हम लोगों का पंद्रह से बीस रुपये पड़ता है एक दिन का।
एक दिन का।
और ज़्यादा बकरी हो गया तो ज़्यादा में कम बजट मिलता है, तो सिंगल बकरी खिलाएं तो उसमें बजट थोड़ा ज़्यादा हो जाता है।
तो तो एक सोलह महीने में अगर चार मेमने प्राप्त हो एक बकरी से तो कितने कीमत में वो बिकेंगे?
देखिए, एक बक ए, चार मेमने अगर हो जाते हैं तो छः से सात से सात महीने में अगर भी बेचना चाहेंगे तो एक बकरी कम से कम पच्चीस से तीस किलो का बकरा हो बन जाएगा।
तो तो तीस किलो का अगर बकरा हो तो क्या रेट उसका होना चाहिए?
वो दस से बारह हज़ार आराम से चला जाता है, दस से बारह हज़ार आराम से चला जाता है।
दस से बारह हज़ार। तो, तो दीपक जी, फार्मिंग जो आप कर रहे हैं तो कहाँ पर क्या है, किस तरीके से फार्मिंग करते हैं, आ, हमारे भाइयों को फार्म विजिट करवा दीजिए।
ये देखिए, फार्म जो है आप सामने खुद ही वीडियो पे देख रहे हैं। नॉर्मल ही हम लोग घर से हैं, ज़्यादा वो नहीं है।
बहुत ज़्यादा आपने खर्च भी नहीं किया है, जो भी है साधारण तरीके से जितना ज़रूरी है उतना ही आपने फार्मिंग के दौरान खर्च किया है।
जो भी है। हाँ, आप देख रहे हैं हम लोग लोहे वोहे के कहीं भी इस्तेमाल नहीं किया है, जो घर पे ही सिंपल जो लकड़ी वगैरह रहता है उसी का दाने वगैरह बनाने देने के लिए बना दिए हैं।
चल तो हमारे भाइयों को शेड भी दिखाइए, जो आप शेड बनाए हैं तो वो भी दिखाइए हमारे भाइयों को कि किस तरह से आपने शेड बनाया है, वो भी हमारे भाई देखना चाहेंगे ताकि उनको आइडिया लग सके कि भाई हम भी अगर बकरी पालन करें तो कितना खर्च करना चाहिए और किस तरह से शेड का निर्माण करना चाहिए।
चलिए सर।
लेकिन यहाँ पर एक और चीज़ मैं देख रहा हूँ सबसे पहले कि यहाँ पर जो मेमने आपके यहाँ प्राप्त होते हैं तो उसको रखने का जो तरीका है काफ़ी कमाल का है, तो इसके विषय में कुछ बताइए। खाट ही है, खाट पर ही आपने चारों तरफ से ये जाली लगा दिया है और बांस की फट्टी लगा दिया है
जी सर, देखिए इसको रखने का तरीका इसलिए है, हम लोग अगर नीचे में इसको छोड़ देते हैं, नीचे में रह छोड़ देते हैं तो ये लोग मिट्टी वगैरह खाते हैं, टिटनेस वगैरह का दिक्कत हो जाता है,
और मेमने की मृत्यु भी हो जाती है इससे,
मेमने मरने का दिक्कत हो जाता है उसमें। और जो ऊपर रखते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इसको
सुरक्षित रहते हैं।
सुरक्षित रहते हैं।
कितने दिन तक इसको यहाँ पर रखते हैं?
ये लगभग लगभग महीने कीजिए, एक महीने तक।
एक महीने तक आप मेमने को इतनी ऊंचाई पर, जो कि ज़मीन से लगभग ढाई तीन फीट की ऊंचाई पर आप रख रहे हैं खाट पर, तो एक महीना तक इसको रखते हैं।
जी सर, उसके बाद इसको बाहर ही छोड़ देते हैं।
तो ये मेमने जो हैं कब खाना शुरू करते हैं, भोजन पर कब आ जाते हैं?
ये डेढ़ से दो महीने के अंदर आ जाते हैं।
डेढ़ से दो महीने में।
हाँ,
तो शुरुआत में क्या खिलाते हैं इनको?
शुरुआत में यही जो देख रहे हैं चोकर वगैरह हल्का सा पहले दे दे करके शुरुआत करते हैं इसका। ऐसे ऐसे फिर हरे चारे हल्का फुल्का बेर वगैरह का पत्ता हो गया, इसको दे करके उसी से शुरुआत करते हैं।
आप चलिए अपने फार्म के अंदर लेके चलिए।
चलिए सर,
तो दोस्तों चलिए अब इनके फार्म के अंदर आपको लेकर चलते हैं और क्या व्यवस्था इनकी है वो दिखाने की मैं कोशिश करूंगा। दीपक जी, आपने ये जो फार्म बनाया है, बहुत ज़्यादा इसमें तो खर्च आपका नहीं लगा होगा, कितना खर्च गिरा है इसको पूरा बनाने में?
ये लगभग हम लोगों का खर्चा गिरा है तीन लाख के करीब।
अच्छा, तीन लाख रुपए लग गया।
ये टीन वगैरह सब खरीद करके लाए, टीन और ये जो लोहे खाली, इसी का हम लोगों को ज़्यादा बजट लगा है।
अच्छा अच्छा, तीन लाख रुपए लग गया।
हाँ, इसका जो है हम लोगों का लंबाई जो है सत्तर फीट है, चौड़ाई जो है बाईस फीट है।
तो चारों तरफ से जो थो, थोड़ा सा ये लगभग अढ़ाई तीन फीट की ऊंचाई तक आपने पेपर ये फ्लाई ऐश ब्रिक्स का इस्तेमाल किया है, उसके बाद फिर आपने जाली का इस्तेमाल किया, तो हर मौसम को झेलने के लिए ये ठीक है।
ये तो अभी शुरुआत है सर, पूरा पूरा अभी कंप्लीट हम लोगों का फार्म नहीं हुआ है।
अच्छा अच्छा।
कंप्लीट करने के लिए अभी बाकी है। ऊपर से जो है टीन वगैरह लगाने के लिए बौछार वगैरह आता है, उसको रोकने के लिए अभी बाकी है।
तो यहाँ पर जो पहला सेक्शन है, यहाँ पर क्या,
ये यहाँ पे जो रहते हैं छोटा जैसे पाठा बोलते हैं, छः सात महीने का, वो यहाँ पे रहते हैं।
और सब में देख रहा हूँ मैं कि चौकी आप ये लकड़ी का रखे हैं, तो इससे क्या लाभ है?
इसमें लाभ ये है कि जितना भी बकरी रहते हैं वो ऊपर ही बैठ जाते हैं, नीचे इसको बैठते नहीं हैं। जैसे कि ऊपर जैसे बैठे पेशाब उसाब किए तो नीचे आ जाता है पेशाब।
तो नीचे नीचे जब आ जाता है तो फिर ये तो नमी वाला हो जाता होगा, तो फिर इसको ये सुखाते कैसे हैं इसको?
चारों तरफ से हम लोग ऊपर कर दिए, रात में जो होता है उसको सब नीचे कर देते हैं, जितना भी जाली, हाँ उसको नीचे कर देते हैं।
अच्छा, जो पर्दा है जो, अच्छा अच्छा, तो दिन में सारा सूख जाता है और दिन में सारी बकरियों को आप बाहर निकाल देते हैं।
हाँ, दिन में सूख जाते हैं सब। दिन में तो सब बकरी बाहर ही रहते हैं, जैसे खाली ये रात में रखने के लिए बनाए हैं सेट।
अच्छा, रात में रखने के लिए शेड बनाया है। और यहाँ पर जो मेमने हैं उसके लिए भी यहाँ पर अंदर आपने व्यवस्था किया है ना?
ये जो रात में हम लोग मेमने को रखने के लिए ये जो व्यवस्था है, ये अच्छी तरीके से ये नेट वगैरह से ढक देते हैं, मच्छर वगैरह का दिक्कत ना हो इसलिए।
अच्छा अच्छा, इसलिए। और यहाँ पर अलग अलग सेक्शन में अलग अलग बकरियों के अलग अलग उम्र की बकरियों को आप रखते हैं।
हाँ, इसमें जो है आगे चल के देखते हैं, ये जो सामने आप देख रहे हैं इसमें बच्चे देने वाले ही रहते हैं, जो बकरियां हैं प्रेग्नेंट यहाँ पे रहते हैं।
अच्छा अच्छा, जो प्रेग्नेंट बकरी है उसको यहाँ पर रखते हैं ना?
एक हफ्ते के अंदर जो बकरी बच्चा देने वाली है।
और यहाँ पर ये धुनी जल रहा है आपके यहाँ।
ये जो है रात में मच्छर बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं, इसीलिए इसको जला करके रखते हैं।
अच्छा अच्छा, और ठंडी के मौसम में गर्म भी होता है ना ये?
और ठंडी का मौसम है तो हल्का गर्म रहता है।
ये तो ये
ये गर्म करने के लिए भी हो गया और जो मच्छर, जी सर,
और मच्छर है उससे भी मुक्ति आपकी मिल जाती है। चलिए अच्छी बात है। और इस सेक्शन में कौन सी बकरी को रखते हैं यहाँ पर?
ये इसमें बकरा रखते हैं,
इसमें बकरा रखता है, जो अंडुल बकरे हैं उसको रखते हैं या बधिया बकरे को?
ये सब मिक्स रहते हैं इसमें, जितना भी बकरा है इसी में रहते हैं।
अच्छा अच्छा, जो बकरी है जो बच्चे दे चुकी है उसको इसमें रखते हैं,
हाँ, इसमें बच्चे जो दे दे चुके हैं इसमें रहते हैं।
और जो ब्रीडर है उसको कहाँ रखते हैं?
ब्रीडर यहीं पे ही रहते हैं बकरे लोगों के साथ, इसी में रहते हैं।
इसी में। चलिए अच्छी बात है। तो लास्ट में हमारे भाई जो आपकी वीडियो को देख रहे हैं, एक मैसेज दे दीजिए बकरी पालन के संबंधित।
देखिए सर, यही हम लोग कर रहे हैं कि यही एक बकरी अगर हम आप पालते हैं सही साट रहा तो बकरे अगर आप बेचना चाहें उसका तो ठीक है, एक बकरे अगर भी जाता है मिनिमम में तो दस से बारह हज़ार में जाता है। तो अब साल में देख लीजिए उसका मिनिमम साल में दो बकरे बेचेंगे छः से छः महीने में, दो दो बच्चे अगर बेचते हैं तो एक बकरे की कमाई आपको बीस से पच्चीस हज़ार मिलेगी एक बकरी के पीछे।
आराम से।
हाँ, छः महीने में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत अच्छी जानकारी आपके द्वारा हमारे किसान भाइयों को मिली। तो दोस्तों आपने सुना, आ, बिल्कुल ही साधारण तरीके से बकरी पालन करते हैं, बहुत ज़्यादा ज़्यादा इन्होंने खर्च नहीं किया है इंफ्रास्ट्रक्चर में, बिल्कुल ही एकदम जुगाड़ तकनीक से सारा कुछ ये कर रहे हैं और भोजन पर भी बहुत ज़्यादा ये खर्च नहीं करते, फिर भी बकरी काफ़ी स्वस्थ है। इसका सबसे बड़ा कारण है कि देसी बकरी की फार्मिंग करते हैं, थोड़ी सी मिक्स ब्रीड की फार्मिंग करते हैं। तो बहुत कुछ सीखने को मिला होगा आज की वीडियो से। तो आज की जानकारी दोस्त कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस तरह और भी अपडेट जारी रहेंगे तो बने रहिएगा Grow My India YouTube channel के साथ। तब तक ख्याल रखिए अपना, धन्यवाद।